अस्सलाम वालेकुम डायरेक्टर Saba Asim here. आज मैं आपको बताती हूँ कि आपने अपने Instagram का username और अपना नेम किस तरीके से चेंज करना है। ठीक है, आपने Instagram ओपन करना है और आपने अपनी प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल के लिए आपने यहाँ इस आइकन पे क्लिक करना है तो आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। सामने ही आपको एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन होगा, आपने एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। आपने यहाँ पर अपना नेम वो रखना है जो आप अपने बिज़नेस का चाहें तो अपना ओरिजिनल नेम अगर इस्तेमाल करें तो वो सबसे परफेक्ट होगा, चाहें तो आप अपना कोई बिज़नेस के लिए कोई अपना नेम रख सकते हैं। लेकिन ये है कि आपने जिस नाम से अपनी Oriflame में अकाउंट ओपन करवाया हुआ है, अगर उस अकाउंट से बनवा लें ताकि कल को अपन अपने कैश अवार्ड वगैरह सब कुछ अपने अपलोड करें अपने पेज पे तो लोग आपको फेक ना समझें, ओरिजिनल ही समझें। ठीक है, तो आपने यहाँ से नेम चेंज कर लेना और यहाँ से username चेंज कर लेना। username चेंज करने के लिए जब आप कोई भी नेम नेम टाइप करते हैं, अगर वो ऑलरेडी किसी ने लिखा हो तो वो नॉट अवेलेबल का ऑप्शन आ जाता है। तो या आप यहाँ पर अपना कोई डिजिट या कोई कोड या कोई नेम में थोड़ा सा डॉट लगा के या इस तरीके से आप अपना टिक के साइन पे क्लिक करेंगे तो आपका नेम जो है वो चेंज हो जाएगा। ठीक है, और वेबसाइट में आप अपनी जो है वो रजिस्ट्रेशन का लिंक भी दे सकते हैं, सेल्फ रजिस्ट्रेशन का, तो इसके भी मैं क्रिएट करने की वीडियो आपको शेयर कर दूँगी। तो बाकी ये है कि आप बायो में अपने बिज़नेस की डिटेल ये भी अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप अपना professional अकाउंट में भी स्विच करके आप अपना अकाउंट जो है वो professional भी बना सकते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपने अपने यहाँ पर ब्रांड की टाइप चूज़ करनी है कि आप एंटरप्रेन्योर हैं, इसको डन कर लिया। ठीक है, जैसे आप डन करेंगे तो अपना आपका अकाउंट जो है वो पर्सनल अकाउंट से professional या business अकाउंट में चेंज हो जाएगा। ये देखें, आप ये एज अ क्रिएटर काम करना चाहते हैं या एज अ बिज़नेस, तो अपने बिज़नेस को लेके चलना है तो आप उसको नेक्स्ट करके यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर या अपनी ईमेल एड्रेस वगैरह करके आप इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। आप अपने Facebook से भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं कि जब आप अपनी Instagram पे पोस्ट करेंगे तो वो आपके Facebook के पेज पे भी पोस्ट होगी, तो आप इसको कनेक्ट भी करके, ये बहुत इजी वे है कि आप posting at a time Instagram और Facebook दोनों पे कर सकते हैं। तो ये देखें, अब आपकी प्रोफाइल सेट हो गई है professional अकाउंट में, तो यहाँ से आप इसको देख सकते हैं। और ये सबसे ऊपर जो ऑप्शन होता है, यहाँ पर आप क्लिक करके अपनी प्रोफाइल को अपडेट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आप अपना यहाँ पर गेट इंस्पायर्ड में जाके अपने जो जो टास्क इन्होंने दिए होते हैं कि आपको किस चीज़ में इंटरेस्ट है, आप कुछ लोगों को फॉलो करें ताकि आपको सजेशन में मज़ीद, क्योंकि Instagram आपको कहता है कि आप अपने लोगों को फॉलो करें। और ग्रो योर ऑडियंस में आप इनवाइट करने का भी ऑप्शन आ जाता है, यहाँ से आप अब लोगों को इनवाइट कर सकते हैं अपने पेज पे और professional टूल्स भी आप यूज़ कर सकते हैं जो कि प्रमोशन के और अपने पेज को प्रमोट करने के बारे में। तो इस तरीके से आप अपना नेम, अपना पेज और उसको professional अकाउंट में चेंज कर सकते हैं। अब देखें जैसे ही आपने इसको business account में चेंज किया तो इसका लेआउट थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो यहाँ पर आपने एडिट प्रोफाइल में जाके अपना नेम दोबारा से आप चेंज कर लें, ठीक है। आप अपना यहाँ पर अगर पर्सनल नेम रखेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ये देखें ये आपका नेम चेंज हो चुका है, ऊपर ऊपर सबसे ऊपर देखें आप। होप सो आपको समझ आ गई होगी। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।